नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Rajasthan study में। तो आज हम आपके लिए लेके आए हैं राजस्थान के प्रतीक चिन्ह से बहुत ही महत्वपूर्ण question. फर्स्ट है, राजस्थान के सागवान के नाम से किसे जाना जाता है? तो खेजड़ी को। खेजड़ी को राजस्थान के सागवान के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है, ऊंट का वैज्ञानिक नाम क्या है? ऊंट का वैज्ञानिक नाम कैमेलस डेमेटेरियस। जैसे ऊंट को कैमल बोलते हैं इंग्लिश में, तो उस हिसाब से भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट है, राजस्थान का राज्य पक्षी क्या है? राजस्थान का राज्य पक्षी गोडावण। नेक्स्ट, किस भाषा में खेजड़ी को धोकड़ा कहा जाता है? तो सिंधी भाषा में खेजड़ी को धोकड़ा कहा जाता है। नेक्स्ट है, राजस्थान के राज्य वृक्ष को बचाने हेतु ऑपरेशन खेजड़ा कार्यक्रम कब से चलाया जा रहा है? तो 1991 से राजस्थान के राज्य वृक्ष को बचाने के लिए ऑपरेशन खेजड़ा कार्यक्रम चलाया जा रहा है। नेक्स्ट है, राजस्थान के राज्य पुष्प रोहिड़ा के फूल किस महीने में खिलते हैं? तो राज्य वृक्ष रोहिड़ा के फूल मार्च अप्रैल में खिलते हैं। राजस्थान के राज्य खेल बास्केटबॉल की पुरुष अकादमी कहाँ स्थित है? राज्य खेल क्या है? बास्केटबॉल। उसकी पुरुष अकादमी जैसलमेर में स्थित है। केसरिया बालम आवनी पधारो मारे देश राज्य गीत किस गायकी में गाया जाता है? तो केसरिया बालम आवनी पधारो मारे देश मांड गायकी में गाया जाता है। राज्य गीत मांड गायकी में। नेक्स्ट है, राजस्थान सरकार द्वारा ऊंट को राज्य पशु का दर्जा कब दिया गया? तो वो दिया गया 2014 में। नेक्स्ट है, ऊंट महोत्सव का आयोजन किस जिले में किया जाता है? तो ऊंट महोत्सव का आयोजन बीकानेर जिले में किया जाता है। नेक्स्ट है, खेजड़ी वृक्ष के संबंध में असत्य विकल्प की पहचान कीजिए। असत्य कथन है, खेजड़ी वृक्ष की पूजा रामनवमी पर्व पर अवसर पर की जाती है, यह असत्य कथन है। नेक्स्ट है, खेजड़ी वृक्ष के नीचे किस लोक देवता का मंदिर बना होता है? वो गोगा जी महाराज का। नेक्स्ट है, ऊँटों की देवी के रूप में किसे पूजा जाता है? ऊँटों की देवी के रूप में अंता देवी माता को पूजा जाता है। सर्रा रोग किस पशु में होने वाला रोग है?
तो सर्रा रोग ऊंट में होने वाला रोग है। बास्केटबॉल में प्रत्येक टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? बास्केटबॉल खेल में प्रत्येक टीम में पांच खिलाड़ी होते हैं। वाद्य यंत्र अलगोजा किस प्रकार का वाद्य यंत्र है? वाद्य यंत्र अलगोजा सुशीर वाद्य प्रकार का वाद्य यंत्र है। निम्न में से कौन सा आभूषण ऊंट का नहीं है? तो बेसर, बेसर ऊंट का नहीं है। किस गांव की ऊंटों की कैमल सफारी प्रसिद्ध है? तो सम गांव की ऊंटों की कैमल सफारी प्रसिद्ध है। गोडावण का प्रजनन केंद्र कहाँ स्थित है? गोडावण का प्रजनन केंद्र जोधपुर में स्थित है। नेक्स्ट है, खेजड़ी वृक्ष के लिए सर्वप्रथम कुर्बानी अमृता देवी के द्वारा कब दी गई? तो खेजड़ी वृक्ष के लिए सर्वप्रथम कुर्बानी अमृता देवी द्वारा 1730 ईस्वी में दी गई। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। अगर question अच्छे लगे, वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।